शिरी सिवाय नमस्त टॉभ treatment, रादे रादे दोस्तों, आप सभी को सिव पुरान परधित मिष्दा में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, गुरूजी के सुन्दर सा उपायों के लिए आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। करें बारों महीने प्रदूस आती है 한 ốn बारों महीने श्वराथ्री जाती है ऒरौ हे स्वराथ्री का बाहु आँ अगर वेपार ना चले दुख तकलित जादा हो छो जादा हो बहुत टैंशन जिन्दगी में चल रहा हो कोई काम होई नहीं रहा हो कोई दिक्कत ही दिक्कत है वेपार सही न चल रहा हो कश्त ही कश्त हो और यहां तक कहे अगर बिमारी ने भी घेर रखा हो और बहुत जिन्दगी में दुख चल रहा हो कहीं मत जाना प्रतेक महीने प्रदोश आती है हर महीने शिवरात्री प्रदोश आती है एक लोटा पानी पांच बिल पत्र पांच बिल पत्र एक समी पत्र एक समी पत्र पांच बिल पत्र तांबे के लोटे में जल में डाल लीजिए साथ तने अक्षत के आखे अक्षत के डाल लीजिए और प्रदोशकाल में प्रदोशकाल जो शाम का समय होता है प्रदोशकाल में भगवान शंकर के मंदिर जाकर पाओं में चप्पल पहन करना जाईए घर में घीका दिया लगा कर कलश लेकर शिव के मंदर में चले जाएए शिव मंदर में दिया नहीं लगाना है आपको किवल घर में दिया लगा कर जाएए और शंकर जी के मंदर में वो ऐसा केसा ही पानी पूरा उंडेल कर डाल कर षवलिंग पर आजाज़ी जोली पसार कर प्रनाम करिये शंकर की देली पर दो मिनिट बेट कर Um Nawast Rivai का इसमर्ण करने थे ओम नमस्शिवाई भी आपको बोलना बताया था कि सुभाग गिवती नारी इस्तरी नमस्शिवाई ओम बोले और पुरुष ओम नमस्शिवाई अगर पती और पत्नी दोनों बेट कर जाप कर रहे हैं तो दोनों ओम नमस्शिवाई बोल सकते पर नारी अगर अकेले बेट कर रिस्मेंट कर रही है तो नमस्षिवाए ओम आप जब नमस्षिवाए ओम बोलना चलू करेंगे तो ओम अपने आप या गया जाएगा बोल कर देखिए नमस्षिवाए ओम नमस्षिवाए ओम पर पुरुष जब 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 पांच बार तीन बार फात ऑर कुछ देर शिव के मंदिर में प्रदोष काल में प्रदोष के समय पर प्रदोष के इन बेट करता शिव नाम का जाब करें जल का पक्र बाकिस घर में और पड़े प्रेम से अगले महीं में फिर प्रदोश के दिन फिर परदोश कालमें शिव के द्वार जा फिर बिंटी करे कहीं मत जाना केवल संकर कि श्रण में जाना उससे। करना उससे निवेदन करने मुझे विश्वा से मेरे शंभू पर इसकंद पुरान करती है शिव महा पुरान करती है अगर आप ने दो या तीन या चार प्रदोश ही कर लिए तो मेरा महंकाल बाबा आपकी जोली तो भर ही देगा खुशी है दो तीन चार बस बहुत पुरे साल की तो आप करना चोड़ना मत ही अगर बाबा देवी दे तो पुरा साल तो करना ही करें बीच में नहीं चोड़ना बना कई बार इस्तरियां सोचती हैं कि बीच में रजस्वला धर्मा जाता है तो हम नहीं जा सकते तो घर का कोई व्यक्ति पर करना सब पूरे महीने की हला हर महीने में एक बार कलेंडर में जाके निशान लगा लो लिखा हुआ रेता है परदोश निशान लगा लो कि इस दिन मुझे जाना है शिव मंदेर नमन करना है अपनी दिल की बात बाबा भोले ना से कहना है अपने मन का बात मुझे शिव स बस बिचार कर लिया और मैं निवेदन तरूंगा जितने लोग जल जड़ाएंगे और दिल से अगर आपने मांगा है तो बाबा आपको इतना थन तो जरूर देगा कि एक बार शुव महापुरान आप भी कराएंगे ये वक्ता बाबा इतना तो देगा ये विश्वास से कहता हाँ आपका मन है करना हो तो करो नहीं तो यहां तो तो हमारे यहां तो शुमाह पुरान की नियम कि एपकर आपको लगे कि मेरे जीवन में बहुत संघर्ष का समय चल रहा है, बहुत तकलीफ का समय चल रहा है, बहुत कष्ट का समय चल रहा है, बहुत जिस में दुख की घड़ी चल रही हो, तकलीफ की घड़ी चल रही हो, कष्ट की घड़ी चल रही हो, बहुत तकलीफ हो, जीवन में चल रही हो, बहुत तकलीफ जब जिन्दगी में चल रही हो उस समय पर दो बेल पत्र और दो पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश् एक पुश्प लाल लेना है एक पुश्प लाल लेना है और एक पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्पुश्प पत्र है, सफेद पुष्प वाला जो बेल पत्र है, उसको भगवान शंकर का जो शिविलिंग है, भगवान शिव का जो शिविलिंग है, उस पर समर्पित करना है। एक जो लाल बेल पत्र, लाल पुष्प का जो बेल पत्र है, लाल पुष्प वाला जो बेल पत्र है, लाल पुष्प का जो बेल पत्र है, वो बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जगा पर और सफेद पुष्प का जो बेल पत्र है, वो सफेद पुश्पवाला बेल पत्र भगवान शंकर के शिविलिंग पर समर्पित करो अपने दिल की कामना अपने मन से बाबा से प्राथना करो अपने हृदय से भगवान शिव को कहो और दिल से देवदिर महादेव को कह कराओ दिल से हृदय से यह जब दिल से भावावा दीदे महादेव से कहोगे तो सो एक हरदय से भगवान शंकर से प्राथना करोगे तो देवादी ड महादेव सुनेंगे जो 시청 तो दोस्तों जानने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें जो नहीं किये हैं तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरू लिए